Fact Edition के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है क्या आप लोगों को ये पता है कि जब हमारा बॉड़ी जीवित अवस्ता में रहता है और जैसे हम पानी पर छलांग लगाते हैं तो वो नीचे की ओर डूबने लगता है लेकिन इसके जश्ट विपरी जैसे हमारी जो सब्द का प्रयोग करते हैं तो इसके पीछे का रहस्या क्या है आखिरकार हम उस समय उल्लू सब्द का ही प्रयोग क्यों करते हैं और कि आपको ये पता है कि जैसे कि आप लोगों को ये तो पता है कि हर एक माना और जितने भी जीव जुनते हैं उन्हें जीवित रहने के ल पढ़ती है लेकिन कि आप लोगों को यह पते कि हमारे वर्ल्ड में ऐसा भी जानवर है जिसे पानी से डर लगता है तो आप लोग सोचो कि वह पानी को पीता कैसे होगा और वह पानी के बीना जिवीत कैसे रहता होगा इसके पीछी बहुती बड़ी मिश्ट्री चुपी सोच है कि जब हमें छीक आती है जब हम छीकते हैं तो उस समय उसकी स्पीड कितनी होती है तो जिस समय में छीक आती है उस समय उसकी स्पीड होती है ऐसा जानवार है जो 5 km दूर से ही पानी का पता लगा सकता है मतलब अगर कहीं भी हाथी खड़ा है और उसके 5 km दूरी में पानी इस्थित है तो वह बहुत ही असानी से उसे पता लगा सकता है नमबर 13 जब हम लोग इंगलीज में काउंटिंग करते हैं जैसे की 1,2,3,4 तो जब तक करोड ना आजाए 1 करोड मतलब जैसे हम लोग गिंते में आगे बढ़ते जाएंगे 100,000,000,000 उसके बाद आएगा आपका 10,000,000,000 तो जब तक करोड नहीं आ जाता तब तक C सी लेटर का प्रयोग नहीं होता मलब अगर आप लोग इंगलीज में काउंटिंग करेंगे 1,2,3,4 तो जब तक करोड नहीं आता तब तक C सी सब्द का प्रयोग नहीं होता नंबर 12 और यह जानकर आप लोगों को बहुत हैरानी होगी कि जैसा कि आप लोगों को मैं बोलूँ कि आप लोग पहले ट्रेन बना सकते हो या फिर साइकल तो अफकोर्स आप सभी लोगों का एक यांसर हैगा साइकल क्योंकि साइकल को बनाना बहुत ही इज़ी है और पास मैं आप लोगों को यह समझाना चाह रहा हूं कि साइकल से पहले ट्रेन का विस्कार किया गया था वो भी सन 18-20 में नमबर 11 जब भी हमारा कोई फ्रेंड बेवकूफियाला काम करता है तो हम उसके लिए अक्सर उल्लू सब्द का इस्तेमाल करते हैं लेकिन का आप लोगों को यह पता है कि उल्लू को एक बुद्धिमान पक्षी माना गया है नमबर 10 प्यार इस दुनिया का सबसे खुबसूरत अनुभा है लेकिन का आप लोगों को यह पता है कि इसके बावजुद भी बहुत लोगों को प्यार करने से डर लगता है और उस डर को फिलोफोबिया कहा जाता है मलब कोई भी व्यक्ति एक दूसरे से प्यार करने से डरता है तो उस डर को फिलोफोबिया कहा जाता है 9. Harley Davidson की जितनी बाइक पूरी दुनिया में बेची गई है उससे भी कहीं ज्यादा Royal Infilt ने सिर्फ और सिर्फ भारत में ही बेची है 8. एक study के निसार यहाँ पता चलता है कि जो लोग जितना ज्यादा हसते हैं वो उतना ही ज्यादा दर्द सहन करते है 9. यह देखो आपके mobile screen पर यह कौन है यह है चंद्रसेखर आजाद लेकिन क्या आप लोगों को यह पता है कि चंद्रसेखर आजाद ने अपने नाम का आखरी सब्द आजाद को अपनाते हुए यह कसम खाई थी कि वह कभी भी पुलिस को जिन्दा नहीं पकड़ा जाए और उन्होंने इस प्रतिग्या को पूरे अपने जीवन भर निभाया था और वो कभी भी पुलिस के हाथ में नहीं आया था नमबर 6 जगनात मंदिर के सिखर पर एक बहुत ही अनोखा सुदर्सन चक्र लगा हुआ है लेकिन इसमें फैक्ट यह है कि अगर आप उस सुदर्सन चक्र को किसी भी चारो दिशाओं में जाकर देखते हो तो आप लोगों को ऐसा प्रतित होता है कि जो वह चक्र का मुह है और आप के तरफी दिख रहा है मतब हैं अगर आप लोग उत्तर देखके तो भी वह आप के तौप दीखेंगा लेकिनने जैसे अधे दीशा को कौन से है और उस कार का नाम क्या है और उसकी रेट कितनी है तो सुनो इस पूरे दुनिया की सबसे महेंगी कार का नाम है कौनिक सेग CCXR ट्रेविटा जिसकी कीमत 32 करोर रखी गई है 32 करोर नमबर 4 भालू घायल होने पर आदमियों की तरह रोता है मतलब जैसे हम इनसान रोते हैं जैसे आवाज निकल कर हम रोते हैं और अगर भालू घायल हो जाता है तो भी हमारी तरह ही आवाज निकल कर रोता है तो यह है जानवरों के पीचे का फैक्ट नमबर 3 जैसे कि आप लोगों को यह पता है कि अगर हमारा जो बॉडी है वो जीवी तवस्था में है और जैसे हम पानी पर छलांग लगाते हैं तो जो हमारा सरीर है वो नीचे की और डूबने लगता है लेकिन कि आप लोगों को यह पता है कि जैसे हमारा बॉडी मृत वस्था में आता है तो आखिरकर वो पानी पर तहरने क्यों लगता है इसके पीचे का फैक्ट क्या है आखिरकर जो सव होता है वो पानी पर तैरता क्यों है तो इसके लिए आपको एक छोटी सी थियोरी समझनी पड़ेगी तो सुनो वेज्यानिक आरकमीडिज का सिध्धानत यह कहता है कि जब कोई वस्तू अपने भार के बडाबर पानी को नहीं हटा पाता तो वो पानी में ढूब जाती है और हटे हुए उस वस्तू के दवारा हटाय हुए पानी क भार कम हो तो जो वस्तू रहती है वो उस पानी पर तैरने क्रिया ईंजाइम की क्रिया और्वुल ने लगता है कि अपने भाके बराबर का पानी नहीं कर अप्र दी नगतां ऑर यही जहान Hai कि जर्न होती है का प्राइब के बाझतें के पु breast व्यां रिज़ है के व्यादर छाल Couch नहींγαगर कर सांदा टन में गर मुकेस अंबानी का है जिसकी कीमत करीब 68 अरब रूपए है 68 अरब रूपी आगे बढ़ेने से पहले आप लोग इसी की रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया तो प्लीज एक लाइक जरूर करना और अगर आप लोगों और अगर आप लोगों ने पहले से सब्सक्राइब करके रखा है तो थैंक यू नमबर वन जैसा कि आप सभी लोगों को यह तो पता ही है कि सभी जितने भी जीवजनतु है और जो मानाव है उन्हें जीवीत रहने के लिए पानी की आवास्यक्ता तो पढ़ती ही पढ़ती ह तो क्या आप लोग उस जानवार का नाम जानना चाहोगे या क्या आप लोगों को पहले से उस जानवार का नाम पता है अगर पहले से ही पता होगा तो मुझे नीचे कमेंट्स करके जरूर बताना तो अब मैं बता देता हूं आप लोगों को उस जानवार का नाम तो सुनो उस जानवर का नाम है गोरीला। गोरीला पानी से इतना डरते हैं कि वह डर के कारण पानी को पीते भी नहीं है। तो अब सवाल यह उड़ता है कि अगर ऑग पानी नहीं पीता तो वह जिवीद काहेंसे रहता है। तो उनकी पूरी पानी की जितने भी जरूरत रहती है, वो फल और पौधे खाने से ही पूरी हो जाती है, इसलिए उसे पानी पीने की जरूरत भी नहीं पड़ती, और इसी प्रकर वो जिविद भी रहता है बिना पानी के, क्योंकि उनकी जो पानी की जरूरत रहती है, वो फल और पौहते से ही पूरी हो जाती है अब मैंने तो आप लोगों को बहुं सारे facts बता दिए अब यह रहा आप लोगों से मेरा एक question और यह जो question है वह बहुंत ही इंट्रेस्टिंग होने जाली है इसलिए इस question को एकदम ध्यान से जरूर सुनना और देखते हैं हमारे वीडियो क कितने intelligent person देखते हैं जो इसका अंसर दे पाते हैं तो जो आप लोगों से मेरा question है वो यह है कि राजु की मा के 5 बच्चे हैं जिन में से पहले का नाम है राम दूसरे का नाम है स्याम और तिसरे का नाम है महस और चौथे का नाम है सूरेस तो बताओ पांचवे बच्चे का क्या नाम है देखते हैं हमारे वीडियो को कितने intelligent person देखते हैं और कितने लोग इसका सही अंसर दे पाते हैं और इसके बाद आप लोग मुझे यह जरूर बताना कि आप लोगों को इतने सारे random facts में से सबसे अच्छा और सबसे अनोखा facts कौन सा लगा और अगर आप लोग इसी तरह की बहुत ही interesting और knowledge videos देखना चाहते हो तो हमारे YouTube चैनल Masterminds पंकच को सबस्क्राइब कर लेना और साथ ही साथ बगल कर बैल आइकन को all notification करके on कर लेना जो कि जब भी मैं इसी तरह की interesting videos डालता रहूंगा तो आप लोगों को notification मिलते रहेगी और बाइ